आवाज़ आ रही है आप लोगों को मेरी? बताइए ऑडियो क्लियर है?
बच्चे को भेज रहे हो?
ऑडियो वीडियो क्लियर है दोस्त? एक बार बताओ पहले, ऑडियो वीडियो क्लियर है?
ये भाई इतनी शालीनता से बोल के भी ना आवाज क्लियर जाती है, यहाँ चीख चीख के मर जाते हैं, बच्चा कहता है सर आवाज नहीं आ रही।
बताइए ऑडियो वीडियो क्लियर है? अरे ऐसे कैसे यार, बताओ यार, बता रहा हूँ मैं, ऑडियो वीडियो बताओ क्लियर है कि नहीं है? ससुरा नेट का भी दिक्कत अभी आना था, मतलब कसम खा के बैठा है, क्लास चलने ही नहीं देंगे।
एक में वीडियो चला दीजिए सर। ठीक है भाई साहब, बता दो जल्दी। हाँ ठीक है ना, ऑडियो वीडियो क्लियर है, चलिए बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है, बहुत ही अच्छे, बहुत अच्छे लोग हैं आप, ठीक है, बहुत अच्छे, सारे के सारे लाइव आ चुके हैं। तो पिछली क्लास में हम लोगों ने एग्जाम्पल नंबर वन कर लिया था और अब हमें एग्जाम्पल नंबर टू करना था, बहुत महत्वपूर्ण हमारे लिए, ठीक है। अब एग्जाम्पल नंबर टू की बात करते हैं यहाँ पर, तो सवाल को ज़रा देखिए क्या कहा है। कहा गया है कि दो ट्रायंगल है हमारे पास, एक ए बी सी है और दूसरा ए बी डी है, और दोनों के दोनों सेम बेस पर हैं, ठीक है, between the same parallels A B and C D, then the ratio between the area of A B C and A B D will be. तो इनका एरिया क्या होगा? हमने कहा यार इतना आसान सवाल बताओ, बच्चे वाला सवाल हमसे कभी-कभी पूछ लिया जाता है, ऐसा भी कोई सवाल पूछता है? आप लोग बताओ, इतने होशियार हो, आपको अच्छे से पता है कितनी पैरेलल लाइन की चर्चा की गई है। एक हमारा ए बी है, दूसरा हमारा सी डी है। हमने कहा ठीक है, ये हमारा ए बी हो जाएगा और ये हमारा सी डी हो जाएगा। समझ गए मेरी बात को? पहला त्रिभुज हमारा ए बी सी है, तो ए बी और सी, यानी यहाँ पर हमारा ये क्या हो गया, ये हमारा पहला त्रिभुज हो गया। दूसरे त्रिभुज की बात करते हैं तो हमारा ए बी डी है, ठीक है। तो let A B C and A B D be on the same base A B and between same parallel, इनका रिलेशन क्या होगा? जैसा कि आपको पिछली वाली प्रॉपर्टी पढ़ाई थी और उस पर हमने आपसे कहा था कि एक ही आधार पर अगर हम दो त्रिभुज बनाते हैं, समझ गए मेरी बात को, तो दोनों त्रिभुज का जो हमारा क्षेत्रफल होगा वो हमारा क्या होगा, सेम होगा। यानी ए बी सी और ए बी डी दोनों के दोनों एक ही आधार ए बी पर बने हैं, तो इनका जो हमारा एरिया होगा वो मेरे भाई क्या होगा, सेम होगा। कोई दिक्कत की बात यहाँ पे, तो क्या आ जाएगा ऑप्शन नंबर बी फॉर बड़की बहू इज द करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखो, तो ये बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट है आपके लिए, ठीक है। आप आगे चलकर मेंसुरेशन पर भी ये पॉइंट पढ़ेंगे और आपको अभी भी ये पॉइंट पढ़ना है। और ये क्या है, तो यहाँ पर बड़े प्यारे से लफ्जों में कहा गया है कि देखिए, अगर दुनिया में आपको कभी भी किसी भी ट्रायंगल यानी त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालना पड़े, जहां पर किसी भी त्रिभुज की जो भुजाएं होती हैं ए बी और सी होती है, और उसका हमें क्या निकालना पड़े, एरिया, तो उसका एरिया हम निकालते हैं हेरोन्स फॉर्मूला से। जी हाँ बिल्कुल, हेरोन्स कहते हैं, हीरो नहीं कहते हैं, हेरोन्स कहते हैं। और ये हेरोन्स का फॉर्मूला क्या होता है, तो हेरोन्स के फॉर्मूले की अगर हम बात करें तो ये हमारी भुजा ए हो गई, ये बी हो गया और ये सी हो गया, ठीक है। तो हेरोन्स आया और हेरोन्स ने कहा देखो बाबू बात ऐसी है, अगर तुम्हें कभी भी जीवन में किसी भी त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालना हो, मेरे दिए गए फॉर्मूले का तुम इस्तेमाल करना। उसने कहा कि देखो ये तुम्हारा एक त्रिभुज हो जाएगा। हमने कहा हाँ जी बिल्कुल हो जाएगा। इस त्रिभुज की एक भुजा ए कहलाएगी, दूसरी बी सेंटीमीटर, तीसरी सी सेंटीमीटर। तो पहले तुम इसका सेमी पेरीमीटर निकालना। सेमी पेरीमीटर का मतलब अर्ध परिमाप, यानी परिमाप का आधा, पेरीमीटर का आधा। पेरीमीटर का मतलब क्या होता है, सभी भुजाओं को जोड़ दीजिए।
तो हम यहाँ क्या करेंगे, सभी भुजाओं को जोड़ देंगे। हमें यहाँ सेमी पेरीमीटर निकालना है, यानी सबको जोड़ के क्या कर देना है, आधा कर देना है। ये हमारा क्या हो जाएगा, सेमी पेरीमीटर हो जाएगा, ठीक है। अब हमें यहाँ पर अगर एरिया निकालना है तो एरिया की बात करें तो एरिया क्या हो जाएगी दोस्तों, तो एरिया हो जाएगा S into S minus A, ठीक है, फिर हो जाएगा S minus B और फिर हो जाएगा S minus C, ठीक है। यानी semi perimeter S minus A, S minus B, S minus C, ये हमारा क्या हो जाएगा दोस्त, तो मेरे भाई ये हमारा एरिया हो जाएगा, ठीक है। कोई दिक्कत की बात यहाँ पे, कोई दिक्कत यहाँ पे, तो ये हमारा हेरोन्स फॉर्मूला हो गया। आगे चलकर कभी भी इसमें कोई फर्क नहीं पड़ता है कि वो ट्रायंगल इक्विलेटरल है, वो ट्रायंगल आइसोस्केलेस है, वो ट्रायंगल स्केलेन है, कैसा ट्रायंगल है, किस प्रकार का त्रिभुज है, हमें इससे कोई मायने नहीं रखता है। हमें तो बस मायने यहाँ पर ये होते हैं, सेमी पेरीमीटर निकालना है और फिर उसके बाद यहाँ पर उसका एरिया निकालना है। जैसे आपके सामने एक एग्जाम्पल हमने दिया और हमसे यहाँ बोला गया what will be the area of a triangle whose side are five seven and eight, किसी त्रिभुज का क्षेत्रफल कितना होगा यदि उसकी भुजाएँ पाँच सेंटीमीटर, सात सेंटीमीटर और आठ सेंटीमीटर है। हमने यहाँ पर कहा कि सर देखिए, कोई दिक्कत की बात, हमने कहा सर देखिए सबसे पहले आपके पास त्रिभुज बना है, तो हमने कहा हाँ जी, त्रिभुज की भुजाएँ कितनी है, तो एक पाँच है, एक सात है और एक आठ है। तो सबसे पहले सेमी पेरीमीटर निकालेंगे। सेमी पेरीमीटर का मतलब पाँच जमा सात जमा आठ सबको जोड़ के आधा कर देना। सात पाँच बारह आठ बीस, बीस का आधा कितना हो गया मेरे भाई, तो दस हो गया। बीस का आधा कितना हो गया, दस हो गया। कोई दिक्कत यहाँ पे तो बोलेंगे नहीं सर कोई दिक्कत की बात नहीं है। अब हमें यहाँ पर एरिया निकालना है, तो एरिया का क्या करेंगे, तो रूट अंडर टेन हो जाएगा, ठीक है। पहले तो हम एस लिखते हैं, देखो एरिया कैसे निकलता है, तो एरिया हो जाएगा S into S minus A into S minus B और इंटू क्या हो जाएगा, एस माइनस सी हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। आप यहाँ पर देखिए तो एस के जगह पर आप एस का मान रख दीजिएगा, ठीक है। एस माइनस ए यानी 10 में से आप 5 घटा दीजिएगा तो कितना आ जाएगा, 5 आ जाएगा। फिर 10 में से 7 घटा दीजिएगा तो कितना आ जाएगा, 3 आ जाएगा। इसी 10 में से फिर 8 घटा दीजिएगा तो कितना आ जाएगा, 2 आ जाएगा। ये पूरा का पूरा हमारा हेरोन्स वाला काम हो जाएगा, ठीक है। अब अगर आप देखेंगे तो ये पाँच इंटू दो ये कितना बना देगा, दस, और ये कितना है दस, तो दस इंटू पाँच पचास और पचास इंटू दो कितना हो जाएगा, हंड्रेड हो जाएगा, सौ हो जाएगा। और सौ का जब हम रूट लगाते हैं तो हमारा कितना आ जाता है, दस आ जाता है। तीन बेचारा सिंगल मर रहा है तो वो सिंगल ही मरेगा। आंसर कितना हो जाएगा, ten root three, option number A for आ भी जाओ इज द करेक्ट आंसर हो जाएगा। समझ गए बात आप लोग यहाँ पे। तो हेरोन्स ने एक ऐसा फॉर्मूला दिया जिससे हम किसी भी त्रिभुज का क्षेत्रफल जो है वो निकाल सकते हैं, ठीक है। कोई दिक्कत की बात है यहाँ पे, कोई परेशानी की बात है बताइए।
चलिए आ जाइए। तो ये हमारा एक एग्जाम्पल हो गया। नेक्स्ट हम बात करते हैं यहाँ पर कि आगे चल के क्या ज़िंदगी भर हमें हेरोन्स का ही इस्तेमाल करना पड़ेगा या हमारे पास कोई और भी ऑप्शंस होंगे। तो हमने कहा बिल्कुल हमारे पास ऑप्शन है और एक नहीं कई सारे तरीके हैं त्रिभुज के क्षेत्रफल निकालने के, जिसमें एक तरीका हमारा ये भी है। पहला तरीका हो जाता है हेरोन्स का और दूसरा तरीका हमारा हो जाता है यहाँ पर जब हमारा कोण का मान दिया गया हो, ठीक है। जैसे मान लीजिए यहाँ पर हम देखते हैं तो हमारे पास क्या है, यहाँ पर एक त्रिभुज है, यहाँ पर भी इसकी भुजाएँ ए है, बी है, सी है। कल के दिन मान लो यहाँ पर ऐसा होता है कि एक त्रिभुज की दो भुजाएँ दे देती हैं और एक कोण दे देता है, तो उस केस में हम क्षेत्रफल कैसे निकालेंगे? तो उस केस में हम जो क्षेत्रफल है वो साइन रूल के नियम के हिसाब से निकालेंगे, साइन का नियम लगाएँगे। साइन का नियम कैसे लगेगा? तो साइन का नियम मेरे भाई ऐसे लगेगा, जैसे मानो कि अगर मुझे यहाँ त्रिभुज ए, बी और सी का क्षेत्रफल चाहिए तो मैं बोलूँगा हाफ इंटू, ठीक है। अगर मैं मानो यहाँ ए वाली साइड ले रहा हूँ तो ए लूँगा, और अगर मानो सी वाली साइड ले रहा हूँ तो सी लूँगा, और ए और सी के बीच में जो कोण फंस गया है इस कोण को हम लपेटे में लेंगे, यानी बोलेंगे साइन ऑफ एंगल बी। यहाँ पे कितना हो जाएगा तो साइन ऑफ एंगल बी हो जाएगा, ठीक है। तो अगर हमें क्षेत्रफल निकालना है तो half into A into C, half into A into C, और इन दोनों साइडों के बीच में जो कोण फंस गया है उसको लेंगे, यानी ये जो रजिया गुंडों के बीच में फंसी है इसको उनको लेना है यहाँ पे, तो half into A into C into sine B, ठीक है। कोई दिक्कत? अब आ जाइए। जैसे मान लीजिए हमने तो यहाँ पर एक तरीके से लिख दिया, क्या पता कल के दिन ये वाला कोण ना देके, हो सकता है कल के दिन हमें दूसरा वाला कोण दे दे, ये लाल वाला कोण दे दे, तो हम यहाँ पर कैसे लिखेंगे? हमने कहा देखो ये जो रजिया है ये किन गुंडों में फंसी है, तो सी और बी के बीच में फंसी है, तो बस अगर इसका क्षेत्रफल लिखना है तो लिख सकते हैं हाफ इंटू, पहली बात यहाँ सी आ जाएगा, फिर यहाँ बी आ जाएगा, और इन दो लोगों के बीच में जो फंसा है साइन ऑफ एंगल ए फंसा है, तो यहाँ साइन ऑफ एंगल ए ले लेंगे। समझ गए बात को? यहाँ पे कोई दिक्कत की बात है, कोई परेशानी की बात है? अब उसके बाद मान लो कि जब ये जो है दोनों के दोनों फंस गए हैं, तो तीसरा भी बोल रहा है हमको काहे छोड़े, हमको भी फंसाओ, ठीक है। अपना तो सेटिंग वेटिंग कर लिया, हमको अकेले छोड़ा दिया, तो ये भाई साहब तीसरा सी भी लपेटे में आएगा, इसको भी लो मेरे भाई यहाँ पे। तो हमने कहा ठीक है ये सी भी आएगा। अब ये सी आएगा तो क्या बोलेगा, बोलेगा देखो हाफ, ये सी किसके बीच में फंसा है, तो ए और बी के बीच में फंसा है, तो half into A into B into, ये जो भी कोण होगा ना तो उसका साइन लेंगे। जैसे मानो यहाँ 30 डिग्री है तो साइन 30, 60 डिग्री है तो साइन 60, ऐसे करके हम ये वैल्यू लिखेंगे। तो इस तरीके से मेरे भाई यहाँ पर हम क्या निकाल पाएंगे, क्षेत्रफल निकाल पाएंगे। समझ में आ रहा है? यानी कभी भी अगर दो भुजाएं दी गई हों तो उन दो भुजाओं को और उसके बीच में बने कोण को एक एग्जाम्पल के माध्यम से क्लियर करते हैं। जैसे मानिए यहाँ पर एक एग्जाम्पल दिया गया है, कहा गया एक त्रिभुज एबीसी में, तो हमने कहा सबसे पहले सुनो बात ऐसी है, त्रिभुज बनाएंगे, पहले यहाँ पर एबीसी का निर्माण हुआ।
इस कोण को हमने मान लीजिए ए मान लिया, इस कोण को बी मान लिया, इस कोण को हमने सी मान लिया। कहा गया कोण ए का मान 60 है तो इस कोण ए को हमने कितना ले लिया तो 60 डिग्री ले लिया। उसके बाद हमसे कहा है ए बी का मान कितना है, चार है, यानी ए से लेकर बी तक का जो मान है वो कितना है, चार है, ठीक है। फिर ए सी का मान कितना है तो पाँच है, यानी ए से लेकर सी तक का जो मान है वो पाँच है। तो हमसे कहा गया बताइए पूरे त्रिभुज का क्षेत्रफल कितना होगा। हमने यहाँ पर कहा बताइए बहुत ही आसान भाषा में, यार तीसरा तो यहाँ वैल्यू दिया ही नहीं है, यहाँ पे तीसरा वैल्यू दिया है तो नहीं दिया है, तीसरा नहीं दिया तो हमने कहा तीसरे की आवश्यकता किसको है। गौर से देखो तो दो भुजाएँ दी हैं और एक कोण दिया है, और ये कोण भी ऐसा नहीं है कि ये वाला एंगल दे दिया, ये वाला एंगल दे दिया, ये वही एंगल है जो इन दोनों के बीच में है। अगर ये दोनों के बीच में है तो यहाँ पर एरिया निकालने के लिए हम क्या करेंगे, तो बोलेंगे एरिया बराबर हाफ इंटू कितना हो जाएगा तो फाइव हो जाएगा, इंटू कितना हो जाएगा फोर हो जाएगा, और इंटू यहाँ पर ये साठ का साइन लेंगे, यानी कितना हो जाएगा तो साइन सिक्सटी डिग्री लेंगे। हमने कहा सर हाफ ले लिया हमने, पाँच भी हमने ले लिया, चार भी हमने ले लिया। साइन साठ की वैल्यू कितनी होती है, साइन साठ की वैल्यू हमारी हो जाती है रूट तीन बटे दो, ठीक है सरकार। अब आ जाइए यहाँ पे, अब हमने कहा दो इंटू दो कितना होता है चार, और ये चार को ख़त्म कर देगा, बचेगा कितना पाँच रूट तीन बचेगा। कौन सा ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर बी फॉर बड़की बहू इज द करेक्ट आंसर है। बी फॉर बनेंगे inspector is the correct answer हो जाएगा। क्या बात है, क्या बात है, ठीक है या बताइए, ठीक है, कोई दिक्कत की बात यहाँ, तो बी फॉर क्या होगा, बनेंगे inspector is the correct answer. चलिए तो अब शुरुआत करते हैं बहुत ही अच्छे तरीके से अपने एक्सरसाइज की। और एक्सरसाइज में अब तक हमने जितनी प्रॉपर्टी पढ़ी है सबका बहुत ही अच्छे तरीके से हम यहाँ पर उपयोग करेंगे और अपने सवालों को लगाएँगे, ठीक है। जो भी हमने प्रॉपर्टी पढ़ी है, जितनी खूबसूरत खूबसूरत प्रॉपर्टी पढ़ी है वो सारे पढ़ेंगे। और खूबसूरत प्रॉपर्टी कहा है, कुछ और नहीं कहा है, तो खूबसूरत प्रॉपर्टी ही होती है और कुछ नहीं होता, उसी को मन में लेके चलना है। सवाल में हमसे कहा गया त्रिभुज ए बी सी है, बी और ए का डिफरेंस सी और बी के डिफरेंस के बराबर है, और ए और सी का जो अनुपात है तीन और पाँच के बराबर है, ठीक है। तो कहा गया है difference between the largest angle and smallest angle. हमने कहा, ठीक है, हमने यहाँ पर कहा साइन सिक्सटी क्या है। शिल्पा जी कहती हैं देखिए साइन सिक्सटी जब आप ट्रिग्नोमेट्री पढ़ेंगी ना तो आपको पता चलेगा कि साइन सिक्सटी का एक मान होता है जो हमें निकालना होता है। अभी आपने नहीं पढ़ा इस वजह से नहीं पता होगा, फिलहाल अभी आप इतना याद कर लीजिए साइन साठ का मान रूट तीन बटे दो होता है, ठीक है। शिल्पा जी साइन सिक्सटी जो है यहाँ पर साइन सिक्सटी एक ट्रिग्नोमेट्रिक वैल्यू है, और इस ट्रिग्नोमेट्रिक वैल्यू को आप ट्रिग्नोमेट्री में पढ़ेंगे त्रिकोणमिति में, वहां पर पता चलेगा किसकी वैल्यू रूट तीन बटे दो होती है, ठीक है? अगर बीच में ना हो तो हम यहाँ पर एंगल नहीं डिफाइन कर पाएँगे, एरिया नहीं निकाल पाएँगे। जैसे मानो ये साठ डिग्री यहाँ ना देकर यहाँ दे देता या यहाँ दे देता, उस केस में हम क्षेत्रफल पता नहीं कर पाते। ठीक है? सर, साइन का मान कैसे पता चला? साइन का मान हमने ट्रिग्नोमेट्री से पता चला। आपने अभी त्रिकोणमिति नहीं पढ़ा है, जब आप पढ़ेंगे तो आपको पता चल जाएगा। ठीक है? सर, एग्जाम्पल नंबर एक से बारह कर लिया, बहुत अच्छी बात है यहाँ पे। आ जाइए। अब दिए गए सवाल में सबसे पहले जो डेटा दिया गया है वो लिखते हैं। जैसे यहाँ पर कहा गया कि इन दोनों का डिफरेंस इन दोनों के डिफरेंस के बराबर है, ठीक है। उससे सबसे महत्वपूर्ण बात यहाँ पर यह कही गई है, ये दोनों का रिलेशन ए और सी का जो संबंध है वो यहाँ पर कहा गया है तीन और पाँच के रेशियो के बराबर है। यानी अगर हम बात करें तो angle A upon angle C कितना दिया गया है, तो यहाँ पर कहा गया है this is equal to three by five, ठीक है। यानी हम यहाँ ये कह सकते हैं कि एंगल ए हमारा थ्री एक्स है तो एंगल सी हमारा कितना है, फाइव एक्स है। अपने मन में तो मान ही सकते हैं, जब दो लोगों की मेरे भाई यहाँ पर अनुपात यानी रेशियो दिया गया हो तो हम उन दो लोगों के वैल्यू को लिख सकते हैं। यहाँ पर ए अपॉन सी बराबर थ्री अपॉन फाइव हो जाएगा, यानी ए की वैल्यू तीन एक्स मान सकते हैं और सी की वैल्यू कितना मान सकते हैं, पाँच एक्स मान सकते हैं। कोई टेंशन की बात नहीं है। अब उन वैल्यूज़ को हम यहाँ रखेंगे ताकि हमारी बी की भी वैल्यू आ जाए। तो हमने कहा देखो एंगल बी लिखा है तो एंगल बी लिख देना, उसमें से क्या माइनस किया है, एंगल ए को माइनस किया है, और एंगल ए की वैल्यू कितनी है, तीन एक्स है, तो यहाँ आपने तीन एक्स लिख दिया है। फिर उसके बाद यहाँ एंगल सी लिखा गया है तो हमने यहाँ एंगल सी लिखा और उसमें से सॉरी एंगल सी का मान हम लिखेंगे क्योंकि हमें ए का और सी का वैल्यू पता है। तो हमने यहाँ पर कहा सी की वैल्यू कितनी है, पाँच एक्स है, तो हमने पाँच एक्स लिख दिया, माइनस एंगल बी हो जाएगा, ठीक है। अब हमने यहाँ पर कहा देखो ये वाला माइनस इधर जाएगा तो प्लस में हो जाएगा, तो माइनस एंगल बी और एक और दो गुना हो जाएगा एंगल बी के, कोई दिक्कत नहीं। ये माइनस तीन एक्स इधर जाएगा तो प्लस में आ जाएगा, तो पाँच एक्स और तीन एक्स हमारा कितना हो जाएगा, आठ एक्स हो जाएगा, ठीक है। दो से हमने यहाँ पर काटा है तो कितना हो जाएगा, चार एक्स हो जाएगा। एंगल बी की वैल्यू हमारी कितनी हो जाएगी, चार एक्स हो जाएगी, ठीक है। अब हमें पता है एंगल ए की वैल्यू तीन एक्स है, एंगल सी की वैल्यू पाँच एक्स है और एंगल बी की वैल्यू चार एक्स है। क्या हमारा यहाँ पर तीनों का मान आ चुका है? तो आपने कहा हाँ सर आ चुका है। कोई दिक्कत की बात? आपने कहा नहीं सर कोई दिक्कत नहीं है। हमसे यहाँ पर कहा गया find the difference of largest and smallest angle. ठीक है, हम डिफरेंस बताएँगे, कोई दिक्कत की बात यहाँ पर नहीं है, ठीक। पहले तो हम यहाँ पर ये समझ ले कि यहाँ पर एंगल हम निकालेंगे कैसे, तो दो तरीके हो गए। एक तो यहाँ पर आप ऐसे समझ लो कि सर जो त्रिभुज का कोण होता है वो यहाँ पर angle A plus angle B plus angle C तीनों की वैल्यू 180 आएगी। एंगल ए की वैल्यू कितनी है तो तीन एक्स है। एंगल बी की वैल्यू कितनी है तो चार एक्स है। और एंगल सी की वैल्यू कितनी है पाँच एक्स है। तीनों को जोड़ने पर कितना आ रहा है तो 180 आ रहा है। कितना आ रहा है 180 तो पाँच और चार नौ नौ और तीन बारह। बारह एक्स की वैल्यू हमारी कितनी हो जाएगी? 180 हो जाएगी। तो 12 से हम इसको काटेंगे तो 15 बार में कटेगा। तो x का मान कितना आएगा? 15 डिग्री। X का मान कितना आएगा? तो 15 डिग्री आएगा। ठीक है? कोई दिक्कत की बात। अब यहाँ पर हमसे कहा गया है difference of largest and smallest angle, बड़े वाले और छोटे वाले का अंतर बताओ। तो यहाँ पर देखो तो सबसे बड़ा कौन है? पाँच है। और उसके बाद सबसे छोटा कौन है? तीन है, क्योंकि पाँच छोटा तो है नहीं ना बड़ा है, यानी इन दोनों का अंतर बताना है। तो इन दोनों का अंतर यानी हमें टू एक्स का मान बताना है। एक्स का मान पंद्रह है तो टू एक्स का मान कितना हो जाएगा? तीस हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी जो है चाचा विधायक है हमारे, इज़ द करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, लेकिन यार इस बात को लिखने के लिए क्या हमें इतना समय वेस्ट करना था? नहीं करना था। हालाँकि आसान भाषा में समझाने के लिए हमने आपको कहा, लेकिन इसी बात को आप और शॉर्ट में लिख सकते थे। आप क्या बोलते? आप बोलते कि सर देखो 180 डिग्री जो है ना सभी का सम है, सबका जोड़ है। कितने का? तो पाँच तीन आठ और चार बारह, यानी ये कितने की वैल्यू है सर? तो बारह एक्स की वैल्यू है। और हमें कितना का पता करना है? सबसे बड़ा में से सबसे छोटा, पाँच में से तीन घटा दीजिए, यानी हमें दो एक्स का मान पता करना है। एक्स से तो हम एक्स को काट देंगे, दो से इसको छः बार में काट देंगे और छः से हम तीस बार में काट देंगे। लीजिए सर हमारा आंसर आ गया। ये सब फर्जी काम जो करता है उसका सिलेक्शन नहीं होता है। इस सब बात का ध्यान रखें, ये सब फर्जी काम नहीं करना होता पेपर में। ठीक है सर, बुझे कि नहीं बुझे बताइए। एक बच्चा कह रहा है सर ट्रिपलेट भी तो ले सकते हैं, इसमें ट्रिपलेट का कहीं पर कोई योगदान नहीं है। ठीक है, ये कोई ट्रायंगल की साइड नहीं है जहां पर आप ट्रिपलेट का कंसेप्ट लगा पाएंगे। ये कोण है और कहीं पर भी एंगल के बीच में कोई ट्रिपलेट का संबंध नहीं बनता है। ठीक है, तो बहुत ही शानदार तरीके से हमने कहा ए का मान तीन एक्स, सी का मान पाँच एक्स। इस इक्वेशन में ए सी का मान रख दिया तो बी का मान आ गया। जैसे कि पता है कि एक सौ अस्सी हमारे तीनों कोनों का जोड़ है, तो जिसकी वैल्यू होती है उससे डिवाइड करते हैं। और हमें पता करना था सबसे बड़ा माइनस सबसे छोटा, तो जो हमें पता करना था उससे हम मल्टीप्लाई करते हैं। कुल मिलाकर हमारा कोण कितना आता है? तीस डिग्री आता है। राजदीप कहते हैं प्रीवियस ईयर कितने साल का लगाएं? पिछले तीन सालों का प्रीवियस ईयर लगाइए, 2019 से लेकर 2022 तक। ठीक है, चलिए एक हमारे संदीप जी हैं, उनको कुछ भी नहीं मिलता है ना कमेंट करने के लिए, तो बस ऐसे अपना कीबोर्ड दबैले रहते हैं Q W X P Z करके यहाँ पे, पता नहीं इनको कितनी खुशी मिलती है। ऐसे कैसे सारे कमेंट करेंगे तो हम भी करेंगे, चाहे हमको नहीं भी करना हम कीबोर्ड दबा के करेंगे, लेकिन करेंगे ज़रूर। बहुत अच्छा लगता है संदीप जी आपका कमेंट देख के, एकदम दिल खुश हो जाता है। कीप it up. चलिए आइए सवाल देखते हैं यहाँ पे क्या कहा है। सवाल में हमसे यहाँ कहा गया है यदि हम ए और बी को जोड़ रहे हैं तो पैंसठ आ रहा है, बी और सी को जोड़ रहे हैं तो 140 आ रहा है, एंगल बी का मान कितना होगा।
क्या आपको हमने ये सवाल नहीं कराया बताओ? कराया ना, बहुत बार कराया है, अच्छे तरीके से कराया है, समझाया भी है हमने आपको बात को कि देखो यार, सीधी सी बात अगर हम बात करते हैं तो एंगल ए, बी और सी दुनिया में एक ट्रायंगल है, उस ट्रायंगल के तीनों कोण हैं और उन तीनों कोनों को अगर हम जोड़ दे तो कितना आता है? 180 आता है। आता है मेरे भाई, बस आप यहाँ पर देखो तो ए और बी का मान पैंसठ है, बी और सी का मान 140 है। कुछ मत करो, बस इन दो लोगों को आपस में जोड़ दो, ठीक है। चिपका लो सही या फेविकॉल से वाली बात है। तो मेरे भाई आप इनको चिपका लो दोनों के दोनों को। जब आप इन दोनों को चिपकाओगे तो एंगल ए और एंगल बी जो है ये वाला, ये किसके साथ चिपक जाएगा? तो यहाँ पर एंगल बी और एंगल सी के साथ चिपक जाएगा। यहाँ पर जो कोण है वो कितना है? पैंसठ। अब अगर ये दो लोग इधर चिपकेंगे तो इनका एंगल भी तो आपस में चिपकेगा ना, बताओ जल्दी से। तो बस चिपकाना का काम है और कुछ है ही नहीं। आप इन दोनों को जोड़ दीजिए और इधर से आप इन दोनों को जोड़ दीजिए। इन दोनों को जोड़ा तो ए बी और बी सी आ गया, देखो ए बी और बी सी आ गया, आ गया मेरे भाई। और इधर जोड़ा तो 65 और 140 आ गया। 65 और 140 कितना हो जाएगा? 205 हो जाएगा। कितना हो जाएगा? 205 डिग्री। सारे करा रखे हैं। अब जैसा कि आपको पता है कि जब भी बात यहाँ पर एक त्रिभुज की होती है तो त्रिभुज में यहाँ तीन कोण है, तीनों को जोड़ने पे कितना आता है? 180 आता है। आता है यहाँ पे, तो आपने कहा हाँ जी। तो यहाँ पर ए को, बी को और सी को, इन तीन लोगों को जोड़ने पे कितना आएगा? 180 आएगा। समझ गए मेरी बात को आप? यहाँ पे ये हमारा एंगल ए पूरा का पूरा ले लीजिए, एंगल बी पूरा ले लीजिए और एंगल सी ले लीजिए। इन तीनों को जोड़ने पर कितना आएगा? 180। तो इनके जगह पर 180 लिख दीजिए आप, और फिर यहाँ क्या कर दीजिए, एंगल बी लिख दीजिए, बराबर हो जाएगा किसके? 205 के हो जाएगा। तो कल के दिन अगर मान लीजिए यहाँ एंगल बी का मान निकालना हो तो क्या करना पड़ेगा, इस 205 में से 180 को घटाना पड़ेगा और घटाने के बाद एंगल बी की वैल्यू 25 आ गई। कौन सा ऑप्शन है? ऑप्शन नंबर ए, आओ कभी हवेली पे, इज द करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए, तो ये फॉर आगरा का ताजमहल, क्या बात है, समझ गए। देखिए सारे कुछ हम अपने हमने आपको करा रखा है एग्जाम्पल के माध्यम से, हर एक पॉइंट हमने क्लियर करा रखा है। ठीक है, बेसिक हो गया, एग्जाम्पल हो गए, सारे अच्छे अच्छे सवाल हो गए, सब हमने करा रखा है। अब जैसे आप यहीं पर ये वाला सवाल देख लीजिए, क्या हमने आपको ये क्वेश्चन नहीं कराया है बताइए एग्जाम्पल में? जरा एक एग्जाम्पल आप देखिएगा, ए और बी का अंतर पंद्रह है, बी और सी का अंतर तीस है, तो हमसे ए बी सी का मान पूछा है। आपको मैंने इसके ऊपर दो एग्जाम्पल करा रखे हैं और बहुत ही अच्छे तरीके से कहा है कि देखो यहाँ पर जो है ना, असल में ए और बी का अंतर है, यहाँ बी और सी का अंतर है। जब भी आपके सामने दो इक्वेशन दे तो उस दो इक्वेशन में ये देखना कि कॉमन कौन सा आदमी है। एक ऐसा आदमी है जो इसके तरफ भी रहता है और एक ऐसा आदमी है जो इसके तरफ भी रहता है। तो हमेशा हम यहाँ पर क्या करते हैं, उसी के रेस्पेक्ट में वैल्यू निकालते हैं। यानी ए की वैल्यू एंगल बी प्लस पंद्रह हो जाएगा और सी की वैल्यू बी माइनस तीस हो जाएगा।
ए के जगह पर बी प्लस पंद्रह रख देंगे, बी के जगह पर बी रख देंगे और सी के जगह पर मेरे भाई बी माइनस तीस रख देंगे। सबको जोड़ेंगे एक सौ अस्सी आएगा और आंसर आ जाएगा। तो ये वाला कंसेप्ट जनाब हमने आपको बता रखा है, एक बार नहीं कई बार बता रखा है। तो आपको हम ये देंगे होमवर्क, क्योंकि हम बताएँगे नहीं, आप पहले पहले की वीडियो देखो, एग्जाम्पल देखो अच्छे तरीके से, तो आपको मेरी सारी बातें समझ में आ जाएँगी। ठीक है, अब आ जाइए यहाँ पे एक और प्यारा क्वेश्चन कुछ इस प्रकार का। एंगल ए का आधा, एंगल सी का एक तिहाई, एंगल बी का आधा, सबको जोड़ दिया, कितना आ गया? 80 डिग्री आ गया। तो यहाँ बोला गया एंगल सी का मान कितना होगा। आपके मन में एक पल के लिए विचार आ रहा होगा, ठीक है, और क्या विचार आ रहा होगा, आप सोच रहे होंगे ससुरा पढ़े थे हम कि अगर कोई त्रिभुज होता है तो तीनों को जोड़ने पे 180 आता है, यहाँ पर आधा कर दिया गया है, यहाँ पर इसका आधा कर दिया गया है, ऐसा क्यों है? मत करो ना आधा, क्या दिक्कत है, क्यों परेशानी है? हमने कहा ठीक है, आप बात को समझे नहीं। जैसे मान लीजिए आपने क्या पढ़ा था, तो आपने पढ़ा था सर एंगल ए प्लस यहाँ पर एंगल बी, देखो यहाँ पर इस इक्वेशन में देखो तो हाफ ऑफ एंगल ए पढ़ा था आपने, उसके बाद यहाँ कितना पढ़ा था आपने, तो आपने पढ़ा sir angle one by three का कितना है, सी है, और यहाँ वन बाई टू है बी का, किसके बराबर है, तो बराबर है हमारे 80 के। ठीक है, हमने आपको एक छोटी सी बात कही, हमने आपसे कहा यार आपने तो पढ़ा है, ठीक है, कि एंगल ए हो गया, एंगल बी हो गया, एंगल सी हो गया, तीनों को जोड़ने पर आता है 180। यहाँ पर एंगल ए का आधा मौजूद है, यहाँ एंगल बी का आधा मौजूद है, और यहाँ पर ये जो एंगल सी है ना, यहाँ पर मेरे भाई कितना है, तो इसका तिहाई है, यानी वन थर्ड है। ठीक है, तो कुछ तो इलाज करना पड़ेगा। या तो हम यहाँ ऐसे कह सकते हैं कि हम यहाँ पर सभी में दो का गुना लगा दें। दो का गुना लगाने से क्या होगा, एंगल ए खत्म हो जाएगा, मतलब आधा आधा मिलकर एक बन जाएगा, ये भी एंगल बन जाएगा और ये टू बाई थ्री हो जाएगा। या तो एक उपाय हमारे पास ऐसे है, आ नहीं तो दूसरा सॉल्यूशन ये है कि हम डिनोमिनेटर में कुछ रहने ना दें और यहाँ पर हम क्या करें कि यहाँ पर तीन और दो के एलसीएम से सब में मल्टीप्लाई कर दें। ठीक है, तो हमने यहाँ पर इस बार यही सोचा कि हम सब में मल्टीप्लाई करते हैं तीन और दो के एलसीएम से। तो हमने यहाँ पर बहुत ही सुंदर विचार मन में लेकर आए, हमने दो और तीन के एलसीएम से मल्टीप्लाई कर दिया ताकि आसान बना ले सवालों को। तो हमने यहाँ पर कहा ठीक है, सब में छः का गुना लगेगा, यानी यहाँ पर भी छः का मल्टीप्लिकेशन होगा, इसमें भी मेरे भाई यहाँ पर सब में छः का मल्टीप्लिकेशन होगा, सारी संख्या मतलब ये पूरी की पूरी संख्या जो है यहाँ पर सिक्स से मल्टीप्लाई हो जाएगी और ये भी मेरे भाई यहाँ पर सिक्स से मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो आधे को जब छः के साथ करोगे तो कितना हो जाएगा, तीन ऑफ एंगल ए हो जाएगा। ठीक है, एक तिहाई को छः के साथ करोगे तो कितना हो जाएगा, दो गुना हो जाएगा एंगल सी का। ठीक, और यहाँ आधे को छः के साथ करोगे तो तीन गुना हो जाएगा किसका, एंगल बी का, बराबर हो जाएगा किसके, 480 डिग्री के।
बराबर हो जाएगा मेरे भाई किसके? 480 डिग्री के। अब यहाँ एंगल ए तीन बार है, यहाँ एंगल बी भी तीन बार है। है मेरे भाई यहाँ पर कोई दिक्कत की बात? ये सी जो है ना, ये मात्र दो बार है। हमने कहा यार सी तुम कम क्यों पढ़ रहे हो, मत पढ़ो ना कम। अगर तुम भी यहाँ पर तीन हो जाते, ये भी तीन, ये भी तीन, ये भी तीन, सारे के सारे राजी खुशी हो जाते। तुमने अपने अंदर कमी क्यों लेकर आए? तो यहाँ पर सी ने कहा देखो हम अपने मन के मालिक नहीं हैं, हम कम हो गए तो इसमें हमारी क्या गलती, तुम लोग हमको पूरा कर दो। हमने कहा ठीक है, यहाँ पर सी कितना कम हो रहा है, एक कम हो रहा है, तो हमने यहाँ पर कहा ठीक है मेरे भाई, इस इक्वेशन में एक एंगल सी हम लेफ्ट में जोड़ेंगे तो एक एंगल सी हम राइट में जोड़ेंगे, ठीक है। यहाँ पर क्यों किया? ताकि चीज़ों को हम बैलेंस कर सकें। हमें ए का मान, बी का मान, सी का मान अलग-अलग नहीं पता है, हमें इनका मान इनके ट्रिपलेट यानी इनके तिकड़ी के साथ पता है। हमें पता है कि एक एंगल ए, एक एंगल बी, एक एंगल सी तीनों मिलकर 180 बनाते हैं, तो कभी भी हम इन्हें जब भी रखेंगे तो बराबर रखेंगे, चाहे एक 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 हो या दोनों सबके मान दो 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 हो या सबके मान तीन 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 हो, लेकिन हमें बस इन्हें बराबर करना है, ठीक है। तो हमने यहाँ पर कहा ठीक है, एंगल ए कितनी बार आ चुका? तीन बार। एंगल बी कितनी बार आ चुका? तीन बार। और सी भी हमारा तीन बार आ चुका। तो क्या हम यहाँ ऐसे नहीं लिख सकते हैं तीन गुना एंगल ए, ठीक है। अगर हम बात करें तो तीन गुना और क्या हो जाएगा, तो एंगल ए जमा एंगल बी और जमा एंगल सी बराबर हो जाएगा किसके, तो बराबर हो जाएगा 480 जमा एंगल सी के। अब मुझे एक बात बताओ, ए बी सी का मान कितना होता है? 180 होता है। कितना होता है सर? 180 होता है। तो हमने यहाँ पर कहा सर तीन इंटू एक सौ अस्सी, ठीक है। अब पता चला आपको हमने इसको हमेशा बराबर क्यों रखा, क्योंकि हमें इनका बराबर का मान 180 पता है। बराबर हो जाएगा किसके, 480 प्लस एंगल सी के। 18 इंटू तीन कितना होता है, चौवन, यानी 540, और 540 में से ये 480 घटा देंगे, कितना आ जाएगा, एंगल सी आ जाएगा। तो हमने कहा सर एंगल सी का मान कितना हो जाएगा, 60 डिग्री हो जाएगा। यानी यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी चाचा विधायक है हमारे, इज द करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। बहुत ही आसान तरीके से हमने सवालों को समझा, बहुत ही प्यार तरीके से। हमें इनका आधा आधा ऐसे दिया गया था, ऐसा नहीं था कि यहाँ पर छः से ही मल्टीप्लाई करना था, आप दो से भी मल्टीप्लाई करके कर सकते थे। अगर आप दो से मल्टीप्लाई करते तो एंगल ए बन जाता, दो से करते तो एंगल बी बन जाता, और दो से करते तो two by three angle C हो जाता। हमारे लिए वो लफड़ा और बढ़ाता, ठीक है। तो इसीलिए हमने कहा आप एक काम करो, क्योंकि हम ये तो पढ़ाते आए हैं कि कभी भी यहाँ पर ऐसी संख्या से गुना किया जाता है कि नीचे कुछ ना बचे, इसीलिए हमने दो और तीन के लघुत्तम समावर्तक यानी छः से हमने गुना कर दिया। छः से गुना करने के बाद बड़ा प्यारा सा यहाँ इक्वेशन बना, एक सी की कमी दिख रही थी, दोनों साइड हमने जोड़ दी। क्योंकि देखो जब भी आप इक्वेशन सॉल्व करते हो तो इसमें एग्जामिनर आपको नहीं बताता कि आपको यहाँ पर जो है वो कैसे करना है। ये तो आपका लॉजिक यहाँ पर कहता है कि मुझे अगर इक्वेशन को सॉल्व करना है तो कहीं कुछ जोड़ना पड़ा तो वो हम ही जोड़ेंगे, घटाना पड़ा तो वो हम ही घटाएंगे, गुना करना पड़ा तो हम ही करेंगे।
समझ रहे हैं मेरी बात को यहाँ पर? ये आपका टेक्टिक होता है, आपका तरीका होता है। कई लोग यहाँ पर क्या करते हैं, भाग करने का तरीका लगाते हैं, कई गुना करने का तरीका लगाते हैं। हम ये कहते हैं हम विधि विधान से चलेंगे। पहले हमने छः से गुना कर दिया था तो हमारा एंगल ए तीन बार आ गया, हमारा एंगल सी दो बार आ गया, हमारा एंगल बी तीन बार आ गया। जैसा कि हमें पता चला कि इन सब का बराबर होना ज़रूरी है तो सी के पास एक कमी थी। अब कमी थी तो कोई और हमारे लिए तो आकर नहीं जोड़ेगा, हमें ही जोड़ना पड़ेगा, इसीलिए हमने एंगल सी को एक इधर जोड़ा। और कभी भी इस तरीके से जोड़ घटाव करते हैं मेरे भाई कि यहाँ पर दोनों साइड बैलेंस बना रहे। जैसे अगर आप मान लीजिए कि किसी फ्रैक्शन में न्यूमरेटर में दो का गुना लगाते हैं तो आपको डिनोमिनेटर में भी दो का गुना लगाना पड़ता है। किसी इक्वेशन में अगर आप एक साइड कुछ जोड़ते हैं तो आपको दूसरे साइड भी जोड़ना पड़ता है ताकि दबाव यानी बैलेंस बना रहे। ठीक है? तो इसीलिए सी अगर इधर जोड़ा था तो इधर भी हमें जोड़ना पड़ा। इस हिसाब से एंगल ए तीन बार, एंगल बी तीन बार, एंगल सी तीन बार आ गया। हमने यहाँ पर सभी में से तीन को कॉमन ले लिया। कॉमन ले लिया तो तीन कॉमन होते ही ए बी सी आ गए। जब ये तीनों मिलकर बैठते हैं तो इनका कोण कितना हो जाता है? 180 ठीक है, तो इनका कोण हमारा हो गया 180, यानी 180 का तीन गुना 540 और 540 में से 480 घटा दिया 60 आ गया। ऑप्शन नंबर यहाँ पर जो है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, हाँ, कुछ बच्चे कह रहे हैं सर स्मार्ट अप्रोच बताइए। बिल्कुल स्मार्ट अप्रोच बताएँगे। अब यहाँ स्मार्ट अप्रोच की कहानी सुनो। स्मार्ट अप्रोच आप इसमें कैसे लगाते और कैसे आप सवालों को उड़ा सकते थे। अगर मेरे दिए गए लाइन को पकड़ पाओ तो मैं आपको सीधा बताऊँगा आंसर। आप यहाँ पर सोचो, ठीक है, कि यहाँ पर क्या किया गया तो एंगल ए को आधा कर दिया गया, यहाँ पर एंगल सी को वन बाई थ्री कर दिया गया, यहाँ पर एंगल बी को आधा कर दिया गया। मैंने आपसे कहा एक काम करते हैं, ठीक है, हम लोग यहाँ पर है ना, हम लोग यहाँ पर ऐसा कर लेते हैं, ठीक है, अपने तरफ से मान लेते हैं कि सोचो अगर यहाँ पर क्या होता, जैसे मानो यहाँ पर बात करते हैं हाफ ऑफ एंगल ए हो चुका है, ठीक है, उसके बाद यहाँ कितना है तो वन बाई थ्री हो चुका है किसका, तो एंगल बी का हो चुका है, ठीक, एंगल बी का हो चुका है, और यहाँ पर एंगल बी नहीं एंगल सी का हो चुका है। और अगर हम बात करें तो वन बाई टू किसका हो चुका है, तो वन बाई टू हो चुका है किसका, तो यहाँ पर एंगल बी का, और ये किसके बराबर है, अस्सी के। मैंने आपसे पता है क्या कहा, मैंने आपसे कहा कि देखो एंगल ए बी और सी तीनों को जोड़ते हैं 180 आता है, आता है। यदि हम उनके आधे आधे को जोड़ दें, ठीक है, जैसे मान लीजिए यहाँ पर क्या होता है कि ए बी और सी तीनों को जोड़ने पे 180, तो एंगल ए का आधा, ठीक है, जमा एंगल बी का आधा। देखो यहाँ पर हमने कहा angle A plus angle B plus angle C, सबको यहाँ पर जोड़ने पे कितना आता है, 180 आता है, आता है। हमने कहा देखो हम माइनस प्लस वाला काम करेंगे, कैसे? यहाँ पर हाफ़ है ना तो हम इन सब में हाफ़ कर देते हैं। तो यहाँ पर half of angle A, half of angle B और हाफ़ ऑफ़ एंगल सी, ठीक है। हालाँकि सी है तो हम सी के नीचे क्या लिखेंगे? सी ही लिखेंगे, और बी है तो बी के नीचे क्या लिखेंगे? बी लिखेंगे। तो यहाँ पर अगर हमने इस साइड हाफ़ किया है तो हमें इधर भी हाफ़ करना पड़ेगा। 180 का आधा कितना होता है? 90 होता है। हमें यहाँ 90 लिख देना होगा। ये काम हमने यहाँ पर कर लिया, ठीक है, ये तो हमें पता ही है। अब देखोगे ज़रा गौर से तो यहाँ 90 और 80 है, यानी ये वाली पूरा का पूरा इक्वेशन बड़ा है, घटा दो, ठीक है। हाफ ऑफ एंगल ए में से हाफ ऑफ एंगल ए घटा दो, कुछ भी नहीं बचने वाला है। हाफ ऑफ बी में से हाफ ऑफ बी घटा दो, कुछ भी नहीं बचने वाला है। और यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, तो यहाँ पर आप बोलोगे सर देखो one by two of angle C में से हम घटा देंगे one by three of angle C को, तो वो हमारा कितना बचेगा? नब्बे में से अस्सी गया यानी दस बचेगा। आप ऐसा कह सकते हो। इसमें से इसको घटा दिया ख़त्म, इसमें से इसको घटा दिया ख़त्म, आधे सी में से वन थर्ड सी घटा दिया दस आ गया। अब यहाँ पर एलसीएम लेना आपका काम है, तीन इंटू एक तीन सी और दो इंटू ये दो सी, यानी तीन सी में से दो सी घटा दिया तो ऊपर एंगल सी आ गया और नीचे तीन और दो का एलसीएम छः आ गया, बराबर हो गया हमारे दस के। तो यहाँ पर हमने कहा एंगल सी का मान छः इंटू दस यानी हमारा साठ डिग्री हो जाएगा। ये हमारा करेक्ट आंसर आएगा। समझे? कोई दिक्कत की बात? चलिए क्लियर है, आ जाइए। तो ये हमारा एग्जाम्पल नंबर फोर था। कई सारे तरीके आपके पास होते हैं, एक तरीके से सवाल कभी बनता ही नहीं है। एक सवाल को बनाने के गणित में कई सारे तरीके होते हैं, वो आपका तरीका होता है। अभी मेरे पास दो और तरीके हैं, लेकिन मैं चाहूँ कि अगर सारे तरीके मैं ही बताऊँ तो फिर आप कभी उस तरीके से नहीं सीख पाएँगे। आपको यहाँ पर कुछ अपने तरीके भी तलाशने हैं ताकि सवालों को आप बनाएँ, ठीक है। आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पर पाँच नंबर सवाल की बात करते हैं। पाँच नंबर सवाल में क्या कहा है, in a triangle A B C, C A is produce to P, B A P का मान दे रखा है, बी सी का रेशियो दे रखा है और हमसे बी और सी का मान पूछा है। इस बार के सी एच एस एल में ये आया है। मान लीजिए मुझे यहाँ समझ में नहीं आ रहा सवाल में क्या पूछा गया है, लेकिन इतना तो हाँ सर नब्बे कैसे आया। वैष्णवी कहती हैं सर नब्बे कैसे आया। वैष्णवी जी यहाँ पर जो है आपको पता है कि angle A, angle C, angle B सबको जोड़ते हैं तो एक सौ अस्सी आता है। यहाँ आधा, यहाँ आधा, यहाँ आधा किया गया तो हमने इसका भी आधा कर दिया, इसीलिए यहाँ पर कितना आ गया तो नब्बे डिग्री आ गया, ठीक है। आ जाइए अब यहाँ पर सवाल देखिए आप लोग, तो ये वाला क्वेश्चन आपके सामने क्या कहा है, ठीक है।
यहाँ पर हमने कहा इन ट्रायंगल एबीसी अगर हम बात करते हैं तो ये हमारा त्रिभुज है और इस त्रिभुज का नाम क्या है? तो इस त्रिभुज का नाम हमारा ए हो गया, बी हो गया, सी हो गया। पहले हम यहाँ बनाएँगे, जैसे जैसे लाइन हमें बोलेगा वैसे वैसे हम करेंगे, ठीक है। इसका थोड़ा सा नामाकरण बदल लेते हैं, हम ऐसा करते हैं इसको ए रख लेते हैं, ठीक है, इसको यहाँ पर बी रख लेते हैं और इसको यहाँ सी रख लेते हैं। बताएँगे हमने नामाकरण क्यों बदला है अभी यहाँ। फिर कहा गया देखो सी ए वाले लाइन को है ना, यानी सी से शुरुआत करनी है, ए तक जाना है, तो हमें यहाँ सी से शुरुआत करनी है, ए तक जाना है, यानी इधर की तरफ ये लाइन बढ़ेगी, ये लाइन इधर की तरफ बढ़ेगी। अगर ये बोलता ना ए सी को बढ़ा दो तो ए से सी से हम और आगे यहाँ तक अनंत तक जाते हैं, क्योंकि उसके बारे में कोई चर्चा नहीं थी, हमारी चर्चा सी से लेकर ए तक जाने की थी। तो सी ए को हमने कहाँ तक प्रोड्यूस किया, तो सी ए को हमने पी तक प्रोड्यूस किया, यानी इसको हम पॉइंट नंबर पी तक लेकर आ गए। उसके बाद हमसे क्या कहा है, तो कहा है बाप B A P one twenty six degree, यानी अगर हम बात करते हैं तो बी ए पी ये वाला कोण कितना है 126 है, तो हम बोलेंगे 126 डिग्री हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर बात करें तो यहाँ पर हमसे कहा गया है एंगल बी और एंगल सी का जो रेशियो है वो पाँच और दो का है, ठीक है। तो एंगल बी का अगर हम बात करें तो यहाँ पर ये कितना हो जाएगा, पाँच एक्स हो जाएगा, और एंगल सी का बात करें तो कितना हो जाएगा, टू एक्स हो जाएगा मेरे भाई, ठीक है। तो यहाँ बोला गया बी और सी के बीच का डिफरेंस बताओ। जैसा कि आपको पता है और बहुत ही अच्छे तरीके से पता है, क्या पता है कि जो बाहर वाला कोण होता है वो अंदर वाले दोनों कोणों के जोड़ के बराबर होता है, और ये हमने आपको प्रॉपर्टी में पढ़ाया है या नहीं बताइए। प्रॉपर्टी पढ़ाई है, उसी के अंदर ये सारा पॉइंट हमने कहा है कि sum of two interior angle is always equal to its exterior angle, ठीक है। इन दोनों का जोड़ हमेशा इस एंगल के अपोजिट के बराबर होता है। सभी बातें हमने आपको बता रखी हैं। तो आपने कहा अच्छा सर, यानी यहाँ पर ये जो हमारा 126 है ये कितने की वैल्यू है, तो पाँच और दो यानी सेवन एक्स की वैल्यू है। जितने की वैल्यू होती है उससे हम क्या करते हैं, डिवाइड करते हैं, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर हमसे कहा गया है कि यहाँ पर क्या पता करना है, तो हमें यहाँ पर पता करना है कि एंगल बी और एंगल सी का मान कितना होगा। तो हमने कहा ठीक है, अगर आप एंगल बी निकालना चाहते हो तो आप इसको किससे गुना कर दो, तो आप इसको पाँच एक्स से गुना कर दो, ठीक है। और अगर एंगल सी निकालना चाहते हो तो आप ऐसे बोलना कि ये जो हमारा 126 है ये हमारा इन दोनों का जोड़ यानी सात एक्स का मान है, हमें तो सी से मतलब है तो हम यहाँ टू एक्स से गुना करेंगे। बस यही काम करना था यहाँ पे। तो x से हमारा x खत्म, सात से काटा, एक बार में छप्पन हो गया तो आठ बार में, और अठारह इंटू पाँच कितना हो जाएगा, तो नब्बे हो जाएगा, ठीक है। x से हमारा x खत्म हो जाएगा, यहाँ पर काटा एक बार में और अठारह बार में अठारह इंटू दो कितना हो जाएगा, छत्तीस हो जाएगा। Ninety and thirty six, option number A assistant audit officer is the correct answer हो जाएगा।
सारी चीज़ें, कोई एक भी पॉइंट ऐसा अब तक आपको लगा क्या कि जो हमने आपको एग्जाम्पल में नहीं करा हो? सारे पॉइंट हमने आपको एग्जाम्पल में करवाए हैं। सर थर्ड क्लास भी डाल दो मेरे भाई, थर्ड क्लास डल चुकी है, ऐसा थोड़ी है कि थर्ड क्लास अपलोड नहीं हुआ है। आप एक बार सही से चेक करिए, सारे क्लासेस अपलोड हैं दोस्त, ठीक है। आप थर्ड क्लास एक बार चेक करो। आ जाइए, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है। अब नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर छः, ठीक है। बताइए जल्दी से आपके शीट में कितने सवाल हैं एक बार। ये सभी सवालों को आप उड़ा सकते हैं, चालीस सवाल है ना, सबको उड़ा सकते हैं। कहीं पर जो है मुझे नहीं लगता कि किसी बच्चे को कोई दिक्कत आने वाली है। छः नंबर में कहा गया है, देखो एक्स हो गया, वाई हो गया, जेड हो गया, एक हमारा इक्विलेटरल ट्रायंगल है, यानी यहाँ पर हम बात करें तो एक समबाहु त्रिभुज है। समबाहु का मतलब जिसकी तीनों भुजाएं बराबर होती हैं। कोण के बारे में चर्चा किया गया है, तो सबसे पहले यहाँ पर जो है इनके कोण को लिख दें। ये वाला कोण साठ हो जाएगा, ये वाला कोण भी साठ हो जाएगा और ये वाला कोण भी साठ हो जाएगा। क्यों? क्योंकि एक इक्विलेटरल ट्रायंगल के तीनों कोण हमारे एक्टिव है ना। हाँ एक्टिव है मेरे भाई। थर्ड क्लास बीच में नहीं, नहीं ऐसा कुछ भी नहीं है कि थर्ड क्लास बीच में कट गया है। आप एक बार सही से देखो, आपको दिख जाएगा, ठीक है। कोई बात नहीं, हम देख लेते, हम चेक करवाने के लिए बोल दिए हैं, वो चेक कर लेंगे, ठीक है। अब आ जाइए, एंगल एक्स ए वाई की वैल्यू हमारी कितनी है, तो 40 है। तो हमने यहाँ पर कहा एंगल एक्स ए और वाई की वैल्यू कितनी है, तो 40 है। उसके बाद यहाँ पर कहा है एक्स बी और जेड की वैल्यू 30 है, तो एक्स बी और जेड की वैल्यू कितनी है, तो मेरे भाई 30 है। हमसे यहाँ क्या पूछा गया है, तो हमसे यहाँ पूछा गया है ए एक्स बी का मान, ठीक है, यानी ए हो गया, एक्स हो गया, बी हो गया, इसका मान पूछा गया। हमने कहा ये भी कोई सवाल है, बताओ ये भी कोई सवाल है, मतलब ए एक्स बी का बस मान पूछा गया, यही सवाल था मेरे भाई, इसकी तो जरूरत ही नहीं है। फिर तो बोलोगे क्यों सर? अरे भाई क्यों जरूरत है, इस बीच वाले की तो कोई आवश्यकता नहीं है, पागल बना गया एग्जामिनर आपको, इसीलिए आवश्यकता नहीं है। आप एक पल के लिए ऐसे समझो ना, हाँ लास्ट तक है ना, कंप्लीट है ना सर? मेरे भाई पूरी वीडियो कंप्लीट है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। थर्ड वीडियो सीरियल वाइज नहीं है, ऊपर चला गया है, अच्छा ठीक है कोई बात नहीं, ऊपर चला गया हम वो भी कह देते हैं, हाँ अब वो भी बोल दिया, अब आ जाओ।
अब यहाँ पर देख लो मेरे भाई तो यहाँ पर क्या कहा गया है? यहाँ पर कहा गया है तीनों कोनों को जोड़ने पे 180 आना चाहिए। हमसे यहाँ पर ये बीच वाला कोण पूछा है, ठीक है? तो हमसे यहाँ ये बीच वाला कोण पूछा है तो बता देंगे। आपको भी पता है तीनों कोनों को जोड़ने पे कितना आता है? 180 ये 40 और ये 30 है तो 40 और 30 70 हो गया तो ये कितना आएगा? 180 में से घटा दो यानी 110 आएगा। तो फर्जी सवाल था मेरे भाई, धोखा दे दिया एग्जामिनर ने आपको। जैसे वो धोखा दे के चली गई ना, वैसे एग्जामिनर भी आपको धोखा दे दिया। बताओ, सोचा था क्या हुआ क्या? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा हमारा करेक्ट आंसर। ठीक है, आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखें यहाँ पे, बताइए।
सीक्वेंस में भी है सर सब कुछ ओके।
ये बच्चा सब बदमाश है, मतलब परेशान कर रहा है ना। एप्लीकेशन पे देख लीजिए एक बार आप, तीनों बैच में, ठीक है। आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन में क्या बोला है, त्रिभुज का एक कोण 108 डिग्री है और दो अन्य कोण बराबर हैं। इन बराबर कोणों में से प्रत्येक का मान ज्ञात कीजिए। बताने की जरूरत है, तीनों कोणों को जोड़ो तो 180 आता है। 180 में यहाँ पर एक का मान 108 है, तो बाकी दोनों का जोड़ बहत्तर होगा। उन बहत्तर को आधे आधे में बांटेंगे तो 36 और 36 आएगा। एक्स मानकर आप कर लीजिएगा, बढ़िया हो जाएगा। भाई तीन लोग हैं, तीनों को जोड़ने पे 180 आता है, एक के पास 108 है, तो बाकी दोनों के पास कितने होंगे? बहत्तर ही तो होंगे। 180 में से 108 घटा दो बहत्तर, उन बहत्तर को आधे आधे में बांट दो, यानी बहत्तर का आधा कितना होता है? 36 होता है। फर्जी सवाल है ये भी यहाँ पे। आ जाओ अब मेंस का क्वेश्चन एक देखते हैं क्या कहा गया है। मेंस वाले क्वेश्चन में हमसे यहाँ बोला गया है त्रिभुज के आधार को दोनों तरफ से बढ़ाने पर प्रस्तावित बाहरी कोण 121 और 104 है, त्रिभुज के अंदर सबसे बड़े कोण का माप क्या होगा। ठीक है, हमने कहा यार ये भी सवाल है, मतलब क्या आसान सवाल दे देते हैं बताइए, कुछ यार ढंग का तो पूछ लेते पेपर वाले हमसे, मेंस में पूछ रखा है, क्या करोगे। फंडामेंटल प्रॉपर्टी ऑफ ट्रायंगल पढ़ रहे हो तो ट्रायंगल का ही एक प्रॉपर्टी है, पढ़ लीजिए इसको भी। आपने कहा देखिए सर यहाँ पर the exterior angle obtain on producing the base of a, ठीक है, अब ओके हो गया, एक बार बच्चे चेक कर लेना। The exterior angle obtain on producing the base of a triangle both the way, यानी यदि हम इस बेस को दोनों तरफ यहाँ पर प्रोड्यूस करें तो मेरे भाई ये जो कोण बनेगा वो कितने का बनेगा, 121, और यहाँ पर कितने का बनेगा, 104 का बनेगा। तो कहा इस त्रिभुज के अंदर जो सबसे बड़ा कोण बनेगा उसकी मान्यता बताइए कितनी होगी। हमने कहा यार यहाँ पर जो है, ठीक है, नीतीश कुमार राय कहते हैं समबाहु त्रिभुज बोलने का क्या मतलब है, कोई मतलब नहीं है। ठीक है, जैसे बहुत बार क्या होता है ना कि जैसे मान लीजिए हमारा नाम अमन कुमार श्रीवास्तव हो गया, तो कोई फर्क नहीं पड़ता है कुमार और श्रीवास्तव से, आप जनरली हमें किस नाम से याद रखेंगे, अमन के नाम से याद रखेंगे। ठीक है, तो वही बात हो जाती है, कभी-कभी कुछ फर्जी डेटा भी दे दिए जाते हैं जिनकी कोई आवश्यकता नहीं होती, ये तो आपकी समझदारी का खेल है।
अब यहाँ पर हमसे कहा गया त्रिभुज के तीनों कोनों का मान बताओ। मेरे भाई यहाँ पर तीनों कोण में सबसे बड़ा कोण है वो बताओ। तो हमें बड़ा बताने के लिए त्रिभुज के कोण का मान बताना पड़ेगा। हमने कहा देखो बात ऐसी एक सीधी रेखा पर 180 का कोण बनता है, ये हमारा 121 है, तो ये वाली वैल्यू कितनी हो जाएगी? 180 में से इसको घटा दो तो हमारा कितना हो जाएगा? तो 59 हो जाएगा। हो जाएगा मेरे भाई यहाँ पर। उसी तरीके से 180 में से हम यहाँ देखो सीधी रेखा पर 180 का कोण, ये 104 है, 180 में से इसको घटा दिया तो कितना हो जाएगा? 76 हो जाएगा। अब हमें इसका पता करना है। अब आ जाओ अंदर वाले तीनों कोनों को जोड़ने पे कितना आता है? 180। इन दो को जोड़ने पर कितना आ चुका है? तो 9 जमा छः पंद्रह का पाँच, हाथ में एक, सात और पाँच बारह और एक तेरह। इन दो लोगों को जोड़ने पे 135 आया है और तीनों को जोड़ने पे 180 आता है। 180 में से 135 को घटा देंगे कितना हो जाएगा? 45, यानी ये नालायक कितना है तो 45 है। अब मुझे बताओ अगर सबसे छोटे कोण की बात होती तो क्या होता? 45 आंसर होता। यहाँ पर बात हुई है सबसे बड़े एंगल की, तो सबसे बड़े एंगल की बात हुई यानी आंसर कितना होगा? 76। Option number D for darling is the correct answer हो जाएगा। ठीक है, चलिए छिहत्तर आएगा। बहुत अच्छे, बहुत शानदार। समझ गए यहाँ पे कोई दिक्कत? बाहर दिया था अंदर निकाल दिया, बाहर दिया था अंदर निकाल दिया था, दोनों अंदर वाले पता थे, इसको निकाल दिया। आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं यहाँ पर सीजीएल का क्या कहा गया है यहाँ पे बताइए जल्दी से। सीजीएल में इस सवाल में कहा गया है सेम तरीके से कि एक त्रिभुज है और उसके ऊपर एक परपेंडिकुलर है और यहाँ पर ये भी वैल्यू, ये भी सवाल हमने आपको करा रखा है, मुझे लगता है आप इसका आंसर विद इन सेकेंड्स बता देंगे। क्यों? क्योंकि सारा कुछ वही है जो हमने आपको प्रॉपर्टी में पढ़ाया था, कुछ थोड़ा सा अलग होता तो बताते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले हमने क्या किया, एक त्रिभुज बना लिया, किसके बारे में? पी क्यू आर। एकदम वैसे करते चले जाएँगे जैसे जैसे सवाल में बोला गया है। पहले पी क्यू आर बोला गया तो पहले पी क्यू आर हमने बना लिया। उसमें हमसे कहा गया है क्यू और टी एक परपेंडिकुलर है और वो किसके ऊपर है? पी आर के ऊपर है। यानी पहले पॉइंट क्यू को पकड़ो और इस पॉइंट पी आर तक जाओ, यानी यहाँ से एक परपेंडिकुलर बनाओ ये वाला पॉइंट। ठीक है, कि Q से लेकर यहाँ ये QT जो है हमारा, ये QT जो है हमारा क्या है? परपेंडिकुलर है PR के ऊपर and S is a point on QR। ठीक है, ये Q और जो R है ना, यहीं पर कहीं पॉइंट S नाम का भटक रहा है। ठीक है, इसको मुक्ति देंगे हम लोग अभी यहाँ पे। उसके बाद हमसे क्या कहा है, तो कहा है कि angle P S Q, angle P S Q का मान कितना है? P है, यानी पी एस क्यू ये वाला मान कितना है मेरे भाई, तो ये वाला एंगल हमारा P degree है। ठीक है, उसके बाद हमसे कहा है टी क्यू आर, ठीक है, टी क्यू आर कितना हो गया मेरे भाई, तो ये वाला कोण हमारा 46 हो चुका है।
और हमसे क्या है? तो S P R S P R का मान कितना है? बत्तीस है। एस पी और आर इसका मान हमारा कितना है? बत्तीस है। तो हमसे किसका मान पूछा है? हमसे इस पी का मान पूछा है। मतलब मैं कभी कभी ये सोचता हूँ कि दुनिया में इससे आसान सवाल हो सकता था, बताइए। हो सकता था क्या? होता ही नहीं सर। आप ज़रा सोचिए, आप यहाँ पर थोड़ा सा अपने नज़रों का खेल देखते तो आप बोलते, सर, क्या सवाल पूछता है कभी कभी एग्जामिनर? समझ ही नहीं आता, पक्का एसएससी का ही है ना? ठीक है, या किसी और एग्ज़ाम का पूछ दिया है। आप ज़रा ये लाल वाले ट्रायंगल पे फोकस करिए और ये लाल वाले ट्रायंगल में जब आप देखेंगे, आप बोलेंगे, सर, त्रिभुज के तीनों कोनों का जोड़ कितना होता है? 180, 180 जो होता है, ठीक है। 180 में ये वाला कोण हमारा कितना है सर? 90 है, ठीक है। तो यानी इन दोनों कोनों का जोड़ हमारा कितना आएगा? 90 आएगा सर। एक कोण अगर 90 है तो बाकी दोनों को जोड़ने पे 90 आने वाला है, ठीक है। उस 90 में इसके पास 46 है तो इसके पास कितना होगा? तो 44 होगा। कैसे पता चला? हमने क्या किया, उस 90 में से 46 को घटा दिया तो हमारे पास 44 आ चुका है, ठीक है। और 90 का आधा 45 होता है, ये 45 से एक ज़्यादा है तो ये 45 से एक कम होगा, औसत का भी कंसेप्ट लगा सकते हैं। अब अगर आप मेरे भाई बात देखिए तो आप अब उस वाले ट्रायंगल को छोड़ के अब आप दूसरे वाले ट्रायंगल में आ जाइए, और वो हमारा ये नीला वाला कलर का, ठीक है। क्या हमने ट्रायंगल की एक आपको प्रॉपर्टी पढ़ाई है, और वो कौन सी पढ़ाई है कि sum of interior angle is always equal to exterior angle, यानी यहाँ पर जो एंगल P है ये बाहर का कोण है और बाहर वाला अंदर वाले के बराबर होता है, यानी बाहर वाला 32 प्लस चौवालीस के बराबर होता है, यानी किसके बराबर हो जाएगा? तो 76 के। तो P का मान कितना हो जाएगा? 76 degree. Option number C for कहो ना प्यार है इज द करेक्ट आंसर हो जाएगा। समझ गए? बताइए, समझ गए सर? कोई दिक्कत की बात तो एक एक प्रॉपर्टी, एक एक कंसेप्ट, सारे एग्जाम्पल आपने पढ़ रखे हैं, कहीं पर कोई दिक्कत है नहीं। पहले हमने आपको एग्जाम्पल पढ़ाए और अब उस एग्जाम्पल्स के आधार पर जितने भी प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन पूछे गए वो सारा हम आपको करवा रहे हैं। आइए अब यहाँ पर देखते हैं एक और सवाल, एग्जाम्पल नंबर 10। सेम तरीके से मेरे भाई यहाँ कहा गया है, सेम पॉइंट यहाँ पर एग्जाम्पल नंबर 10 जो है वो हमारा फोटोकॉपी है, सेम तरीके से बोला गया है। एग्जाम्पल नंबर 9 का ये डिट्टो फोटोकॉपी है। तो 9 वाला हमने आपको करा दिया और 10 वाला हम आपको क्या दे रहे हैं, आपका गृह कार्य दे रहे हैं, होमवर्क दे रहे हैं, ठीक है। मुझे पता आप लोग बहुत होशियार बच्चे हैं, आप इसे कर लेंगे। हाँ सर 44 कैसे, 136 घटा देंगे तो हमारा 44 आएगा। और इसी चीज़ को हमने आसान भाषा में कहा था कि अगर ये 90 है तो इन दोनों को जोड़ो तो ये 90 आएंगे। उस 90 में अगर ये 46 है तो 90 माइनस फोर्टी सिक्स यानी 44 आ जाएगा। सब बताया है सर, सब कुछ बताया हमने यहाँ पे। अब जो बच्चा पीछे का एग्जाम्पल देखा ही नहीं है और सीधा सोच रहा है, ठीक है, कि हम इसी एग्जाम्पल में कूद जाएं तो उसका क्या उपाय हो सकता है, कुछ भी सॉल्यूशन है नहीं है।
ठीक है, आप लोग पीछे के एग्जाम्पल देखो तो सही एक बार पहले, आप लोग पीछे की चीज़ों को पढ़ो, पीछे जितने भी हमने प्रॉपर्टी कराए हैं उन सभी प्रॉपर्टी को मेरे भाई करो, कोई दिक्कत की बात ही नहीं है। क्लास अटक रहा है, ठीक है, हम लोग देखते हैं क्यों अटक गया भैया, छोड़ दो, काहे अटका के रखे हो हमारी क्लास को, रुकिए देखते हैं अभी, ठीक है, थोड़ा सा इंटरनेट का हो सकता है समस्या हो। शिल्पा जी कहती हैं सर 44 ऐड किए हैं। शिल्पा जी आप एक बात बताइए, क्या आपने पहले की क्लासेस अटेंड की हैं? बताइए ज़रा, क्या आपने यहाँ पर फंडामेंटल प्रॉपर्टी के जो तीन क्लासेस हुआ है क्या आपने वो पढ़ा है? अगर मेरे भाई नहीं पढ़ा ना तो पहले जाकर पीछे की क्लासेस को पढ़ो मेरे भाई। कितनी बार यार शिल्पा जी बता रखा है हमने आपको, आप ज़बरदस्ती का बात बात कर रही हैं, बताइए। ये मुझे 40 बार बताना पड़ेगा आप लोगों को कि जब एक ट्रायंगल होता है, मुझे बताना जरा, जब एक ट्रायंगल होता है तो ये जो बाहर वाला कोण होता है अंदर वाले के जोड़ के बराबर होता है। 40 बार मैं ये बात बताऊंगा। लाइंस एंड एंगल्स में भी ये प्रॉपर्टी पढ़ाया, फंडामेंटल प्रॉपर्टी ऑफ ट्रायंगल में भी पढ़ाया। ये सातवां एग्जाम्पल है उसके ऊपर, इसके पहले छह क्वेश्चन इस प्रॉपर्टी पे करा चुका हूँ और सातवें एग्जाम्पल में फिर से आप पूछ रहे हैं पी का मान इन दोनों को आपने जोड़ा क्यों है। मतलब कभी कभी आप लोग खुद डांट सुनने वाला काम करते हैं कि कुछ भी कर लो, हम तो अपने हिसाब से पढ़ेंगे, आप पागल आदमी हो जो हमें बताते हो कि सीक्वेंस वाइज पढ़ना ज़रूरी है। हम तो अपने आप में ही पीएचडी कर लेंगे, क्या ज़रूरत है आपके नॉलेज की, कोई ज़रूरत नहीं है। खतरनाक हो आप लोग। आ जाइए सी एच एस एल का सवाल देखिए, क्या बोला गया, एक त्रिभुज एबीसी में एंगल एबीसी यहाँ पर सी ए बी का दो गुना है, ठीक है। तो सबसे पहले हम ये त्रिभुज बनाते हैं और ये त्रिभुज बनाते हैं तो इस त्रिभुज का हम नाम क्या देंगे, तो इस त्रिभुज का नाम हम यहाँ पर ए, बी और सी देंगे। उसके बाद हमसे कहा गया कि जो एंगल ए बी सी है, यानी जो एंगल ए बी और सी है, यानी ये वाला जो कोण है, ठीक है, सी ए बी के दो गुना है, यानी सी ए बी के दो गुना है। यानी यहाँ पर अगर हम सी ए बी को थीटा मानेंगे, ठीक है, यानी यदि सी ए बी को अगर हम थीटा मानेंगे तो हमारा जो ए बी सी है वो थीटा का दो गुना हो जाएगा, यानी ये वाला कोण हमारा थीटा का दो गुना हो जाएगा। हम आपसे यहाँ पर ये बात कह रहे हैं, ठीक है। अब उसके बाद यहाँ पर क्या कहा गया है, if the side B C, यानी बी से सी के तरफ, यानी यदि हम बी से सी के तरफ जाते हैं तो side B C is extended, यदि हम उस भुजा को बड़ा बनाते हैं और कहाँ तक लेकर जाते हैं, डी तक। बोला गया ना त्रिभुज ए बी सी में ये एंगल इसके दो गुना है, यदि भुजा बी सी को डी तक बढ़ाया जाता है, बी सी को डी तक बढ़ाया जाता है, और ये जो बाहर वाला ए सी और डी है, ये बाहर वाला हमारा 126 है, ये बाहर वाला कितना है तो 126 है, तो हमारा सी ए बी का मान यानी थीटा का मान कितना होगा। क्या ये भी बताना जरूरी है बताना? ये वही सवाल वापस से रिपीट होकर आ गया कि नहीं आ गया? एक्सटीरियर पर बताओ कि भैया आप बोलोगे सर देखो अंदर वाले दोनों कोनों को जोड़ दो तो ये बराबर हो जाएगा बाहर वाले के। यानी टू थीटा प्लस थीटा कितना हो जाएगा? थ्री थीटा और ये थ्री थीटा बराबर हो जाएगा किसके? 126 के। तीन से काट देंगे तो कितनी बार में कटेगा? 43 बार में। ठीक है? 43 कह रहा हूँ 42 बार में। तीन का चार गुना बारह होता है और तीन का यहाँ दो गुना छः होता है। तो थीटा का मान कितना होगा? 42 यानी जो बीच में जो हमारी थीटा है उसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी? 42 degree. Option number C for कहो ना प्यार है इज़ द करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है? सारे पॉइंट, सारे एग्जाम्पल, हर कुछ मैंने आपको बता रखा है। कोई ऐसा पॉइंट आप मुझे बताओ ना जो मैंने आपको नहीं बताया हो, सारा कुछ बता रखा है। अब जैसे यही एग्जाम्पल नंबर बारह देख लो, ठीक है? ये उसके ऊपर कम से कम नौवा क्वेश्चन होगा। एंगल बी ए सी का मान बताया, अब आप भी बताओ यार, अंदर वाले दोनों कोनों को जोड़ने पे 110 आता है। यानी अगर हम इसको थीटा बोलते हैं तो हम कहते हैं थीटा में 62 को जोड़ दो तो 110 आ जाएगा। थीटा में 62 को जोड़ दो तो 110 आ जाएगा। यानी अगर थीटा की वैल्यू निकालनी है तो 110 में से इसे घटा दो, 10 में से दो गया तो 8 आ जाएगा और 10 में से 6 गया तो 4 आ जाएगा, 48 होगा। ऑप्शन नंबर सी फॉर कहो ना प्यार है, करेक्ट आंसर हो जाएगा। कुछ भी है बराबर, कुछ भी तो नहीं है, बताओ। अंदर वाले दोनों कोनों को जोड़ने पे बाहर वाले के बराबर है। सवाल में इन सब में कोई यहाँ पर जो है कुछ भी नहीं दिया गया है। आ जाइए इस बार का मेंस का क्वेश्चन एक देखते हैं, क्या कहा गया मेंस वाले क्वेश्चन में आपसे। ठीक है, यहाँ पर कहा गया है in P Q R S is a point. सबसे पहले यहाँ पर किस त्रिभुज के बारे में बात की गई है, तो सबसे पहले यहाँ पर पी क्यू आर के बारे में बात की गई है। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, पहले हम यहाँ पर पी क्यू आर बनाएंगे। हमने यहाँ पर क्या कहा, पी क्यू आर बनना जरूरी है। तो पहले हमने कहा भैया देखो कुछ भी हो जाए हमें तो ट्रायंगल पी क्यू आर चाहिए, तो पी क्यू आर चाहिए। ये हमने बना लिया पी क्यू आर। कहा गया S is a point on side Q R. ये जो क्यू आर है ना, इसी में कहीं पर एस नाम का कोई पॉइंट छिपा और दबा पड़ा हुआ है। ठीक है, such that angle Q P S, such that angle Q P और एस, यानी ये वाला जो कोण है ये एंगल क्यू पी एस है। ठीक है, ये एंगल क्यू पी एस जो है वो आधा है पी एस आर के, यानी पी एस आर के, यानी इस वाले कोण का ये आधा है। यानी अगर हम इसे टू थीटा माने तो टू का थीटा आधा कितना होगा, थीटा। बोलोगे सर इसको थीटा क्यों नहीं माना? अगर हम इसको थीटा मानते तो इसका आधा थीटा बाई टू होता, जिससे हमें कैलकुलेट करना मुश्किल हो जाता, इसलिए हमने टू थीटा माना ताकि हम उसका आधा कर सकें। कल के दिन अगर मुझे इसका एक तिहाई करना पड़ता तो हम थ्री थीटा मानते, एक चौथाई करना पड़ता तो फोर थीटा मानते। समझ गए, पहला वाला लाइन आपका क्लियर हो गया, यानी ये पॉइंट क्लियर है। क्यू पी आर का मान हमारा अड़तीस दे रखा है, सेवेंटी एट दे रखा है, यानी क्यू पी आर पूरी की वैल्यू हमारी कितनी है तो सेवेंटी एट है। ठीक है, आगे हम देखते हैं अभी यहाँ पे तो हमसे क्या कहा है, P R S forty four है। ठीक है, तो पी हो गया, आर हो गया, एस हो गया, ये हमारा वैल्यू कितना आ जाएगा, फोर्टी फोर आ जाएगा।
ठीक है, अब मैं आपसे एक छोटी सी बात पूछना चाहता हूँ। आप मुझे यहाँ बताओ, इस पूरे एंगल का मान हमारा कितना हो जाएगा? तो पूरे एंगल का मान सवाल में 78 दिया गया है। दिया गया है कि Q, P और R पूरे की वैल्यू 78 है। उस 78 में मेरे भाई यहाँ पर ये वाली वैल्यू थीटा है, तो ये वाली वैल्यू कितनी हो जाएगी? तो ये वाली वैल्यू हमारी 78 माइनस थीटा हो जाएगी। बताओ, ये अगर थीटा है तो ये कितना हो जाएगा? 78 माइनस थीटा हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? ठीक है, इस पूरे ट्रायंगल में अगर इसकी वैल्यू थीटा है तो इसकी वैल्यू 78 माइनस थीटा हो जाएगी। ठीक है, कोई दिक्कत की बात यहाँ पे? आपने कहा नहीं सर। ठीक है कि अगर सर पूरा 78 है तो ये। अब आप इस ट्रायंगल में यहाँ पर एंगल सम प्रॉपर्टी लगा सकते हैं कि नहीं लगा सकते हैं, बताइए। लगा सकते हैं ना बहुत ही अच्छे तरीके से, समझदार बच्चे हैं आप लोग। आप बोलेंगे सर पी एस आर में तीनों कोनों को जोड़ने पे 180 आएगा, यानी इसकी वैल्यू हमारी कितनी है तो 78 माइनस थीटा, ये वाली वैल्यू हमारी कितनी है तो 2 थीटा है, और ये वाली वैल्यू कितनी है 44 है। सबको जोड़ने पे कितना आ जाएगा तो 180 आ जाएगा। ठीक है, हम यहाँ कहेंगे दो थीटा में से थीटा चला गया तो थीटा होगा। ठीक, बाकी हम इन दोनों को जोड़ देते हैं, आठ जमा चार बारह का दो, ठीक है, सात और चार एक ग्यारह और एक बारह हमारा हो जाएगा, बराबर कितने के, 180 के। तो यदि हम यहाँ थीटा का मान निकालें तो 180 में से 122 चला गया तो कितने वैल्यू आ जाएगी, 58 degree is the correct answer. लेकिन क्या हमें 58 निकालना था, बताइए? नहीं, हमें यहाँ पर पी एस क्यू का मान चाहिए था। किसका मान चाहिए था? पी एस क्यू का, यानी यहाँ पर पी एस और यहाँ पर क्या हो जाएगा, पी एस और क्यू का, यानी यहाँ पर ये बाहर वाला। अब बाहर वाला निकालने के दो तरीके हैं। पहला तरीका कि इस वाले कोण को इस वाले कोण के साथ जोड़ दो तो बाहर वाला आ जाएगा, नहीं तो यहाँ टू थीटा का मान निकालो और फिर उसको 180 में से घटा दो तो, तो पी एस क्यू का मान आ जाएगा। यानी हमने यहाँ पर पी एस क्यू का मान निकालने का जो तरीका लगाया वो ये कहा कि देखो भैया बात ऐसी है, पी एस क्यू का जो मान आएगा वो आ जाएगा 180 माइनस कितना हो जाएगा तो माइनस हो जाएगा हमारे टू थीटा के। तो 180 का हमने 180 रखा है, थीटा का मान अंठावन है तो अंठावन का दो गुना कितना हो जाएगा 116, 180 में से 116 घटा देंगे कितना आ जाएगा 64 डिग्री आ जाएगा। कौन सा ऑप्शन है तो option number B for Baahubali. जब भी आप सवालों को पढ़ते हैं तो आप ये देखा करिए कि आपको दिया क्या है और आपको पूछा क्या है। जैसे इस सवाल में इसका आधा यहाँ पर ये दिया गया था, पूरे कोण का मान 78 दिया था, तो उस आधार पर हमने ये 78 माइनस थीटा कहा, इस वाले को 44 कहा, तीनों को जोड़ दिया, थीटा की वैल्यू आ गई। लेकिन हमसे थीटा नहीं पूछा था, हमसे बाहर वाला कोण पूछा था। तो हमने कहा कि देखो ये बाहर वाला 180 में से दो थीटा घटा देंगे तो आ जाएगा, यानी 64 आंसर होगा। जितने प्रॉपर्टी हमने आपको पढ़ाए हैं उन्हीं प्रॉपर्टीज के आधार पर आगे आने वाले सारे सवाल हैं। कोई से एक भी सवाल मेरे भाई ऐसा नहीं है ना जो हमने आपको शायद ना पढ़ा रखा हो, सारे यहाँ पर एक तरीके से एग्जाम्पल करा रखे हैं।
अगर आप एक बार मेरे प्रॉपर्टीज़ वाले वीडियोस को देखते हैं एक से लेकर तीन तक, और उसके बाद आप सवालों को लगाने की कोशिश करते हैं ना, आप सारे सवाल को यहाँ पर बना पाएँगे। ठीक है? तो मेरी बस आपसे यहाँ पर एक गुजारिश है, और गुजारिश ये है कि वीडियो नंबर वन, टू और थ्री को देखिए और उसके बाद खुद से बैठकर शीट लगाइए, आप सभी क्वेश्चन लगा पाएँगे। ठीक, उसमें अगर कोई डाउट आता है तो फिर मैं आगे आपको चलकर बताऊंगा। तो कल की क्लास में हम आगे क्वेश्चंस करेंगे, लेकिन मुझे अच्छा तब लगेगा जब आप सारे के सारे क्वेश्चन खुद से ट्राई करके लेके आओगे। ठीक है, अब आप लोग के कमेंट पढ़ लेते हैं। एक बच्चा कहा कि सर पहली बार ज्योमेट्री समझ में आ रहा है। चलिए आपका देना है, हमारा इसमें कुछ भी योगदान नहीं है। आप दिल लगाकर पढ़ रहे हैं, मन लगाकर पढ़ रहे हैं, थोड़ा सा हम आपको बेहतर समझा पा रहे हैं, तो बस इसी वजह से आपका ज्योमेट्री बेहतर है। और मैं चाहता हूं कि थोड़ा समझ में आ रहा है, कल के दिन आप ये कह सकें सर हमारी ज्योमेट्री तो खतरनाक है। और ज्योमेट्री खतरनाक मेरे भाई तभी हो पाएगी जब आप उसको पढ़ेंगे। रुचि कह रही है सर क्वेश्चन नंबर ग्यारह एक बार और बता दो। रुचि हम आपसे कहते हैं आप क्वेश्चन नंबर ग्यारह को दो बार और देख लीजिएगा, एक बार पीछे चले जाइएगा, वीडियो को रिमाइंड कर लीजिएगा और दो बार और देख लीजिएगा, ठीक है, ताकि आपको और बेहतर तरीके से समझ में आ जाए। तो मेरे बताने से बेहतर है कि आप उस सवाल को एक बार और देखिए, ठीक है, थोड़ा दिमाग लगाइए। चलिए मज़ा आ रहा है, बस ऐसे ही आनंद लेते रहो मेरे भाई, बढ़िया से पढ़ाई करते रहो, ठीक है, और थोड़ा सा रिवीजन करके आते रहो। तो आज के लिए इतना काफ़ी है। लव you भाई, लव you. जितने लोग I love you बोल रहे हैं सभी को I love you भाई, ठीक है, सभी को I love you.